Hello everyone, welcome to mightystitches. आज के इस वीडियो में हम सूट के बचे हुए कपड़े में से peplum top बनाना सीखेंगे, जिसे बनाना बहुत इजी है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने फैब्रिक को 4 फोल्ड करके बिछा लिया है और इस पे मैंने शोल्डर का 7 इंच पे निशान लगाया है और 7 ही इंच पे हम आर्म होल का भी निशान लगाएंगे। ये मैं 10 से 12 साल की लड़की के लिए टॉप बना रही हूँ, तो इसका मेज़रमेंट इतना ही है। और मैंने चेस्ट की मेज़रमेंट के लिए 8.5 इंच पर निशान लगाया है और 2 इंच मैंने मार्जिन के लिए रख दिया है। कमर के लिए मैंने 7 इंच पे निशान लगाया है और 2 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। और इन निशानों को हम लगा के आपस में मिला लेंगे। अब इसकी लेंथ के लिए ये पहले अपर पार्ट में कट कर रही हूँ, तो मैंने 14 इंच का अपर पार्ट पे निशान लगाया है। अब हम आर्म होल की गोलाई लगा लेंगे और फ्रंट पार्ट की गोलाई के लिए हाफ इंच अंदर की साइड में हम निशान लगाएंगे और इस तरह से मिला लेंगे और उसकी भी गोलाई लगा लेंगे। ये नेक के लिए मैंने 5.5 इंच लेंथ ली है और विड्थ में मैंने 2.5 इंच का लिया है। और इनका एक निशानों को मिला के एक बॉक्स बना के और इनकी गोलाई लगा लेंगे। ये बैक पार्ट के लिए मैंने 2 इंच पे निशान लगाया है। हाफ इंच शोल्डर की तरफ हम डाउन कर देंगे और अब इन निशानों पर हम कटिंग कर लेंगे। ये पहले मैं बैक पार्ट की कटिंग कर रही हूँ, फिर इन पार्ट्स को अलग करके फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फ्रंट पार्ट की कटिंग के लिए ये मैंने पहले से निशान लगा लिए थे, उन पे कटिंग कर ली है। नीचे से हम हाफ इंच डाउन करके कट करेंगे। ये बचे हुए फैब्रिक में मैं नीचे फ्रिल लगाऊंगी, तो जितना हमारा बचा हुआ है उसको हम 2 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे इस तरह से। इसको डिवाइड करने से पहले मैं आर्म्स की फ्रिल के लिए इसी में से फैब्रिक अलग कर लूँगी। तो ये मैंने अपर पार्ट के में फ्रिल लगाने के लिए ये मैंने 29 इंच का फैब्रिक रख लिया है। बाकी बचे हुए को हम आर्म में फ्रिल के उसमें यूज़ करेंगे। इस निशान को मिला के ये कट कर लेते हैं। अब इस पार्ट को 2 पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। जितना बचा हो उसी को ही हम बीच में सेंटर का निशान लगा के और 2 पार्ट में डिवाइड कर लेंगे।
ये हमारी कुर्ती की कटिंग हो गई है। आर्म की कटिंग मैंने पहले से ही कर ली थी और इस फैब्रिक को हम फ्रिल में यहाँ फ्रंट पार्ट में और बैक पार्ट में यूज़ करेंगे। तो फ्रिल के लिए छोटी छोटी प्लीट्स के लिए ये मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है। अब हम अपने आगे और पीछे के पार्ट तैयार करेंगे। पहले फ्रंट पार्ट में हम ये एक पैच बनाया है मैंने, इसको हम बिल्कुल सेंटर का निशान लगा के और इसे अटैच कर लेंगे फ्रंट पार्ट के साथ। और ये लेस मैंने समोसा लेस ली है, इसको इस पैच के साथ ही स्टिच करेंगे। तो इस तरह से बिल्कुल सफाई से हम इस लेस को इस पैच के साथ स्टिच करते जाएंगे। ये मैंने पैच अटैच कर दिया है। अब हम इस पर एक और सिलाई लगा लेंगे और इसके आगे और पीछे के नेक तैयार करके मैंने दोनों पार्ट जॉइंट कर लिए हैं। अब हमें बाजू तैयार करनी है, तो बाजू की फ्रिल में हम इस तरह से छोटी छोटी प्लीट्स लगाते जाएंगे। इसी तरह से छोटी छोटी प्लीट्स डालते हुए हमें दोनों बाजू तैयार कर लेनी है। अब हम इसमें समोसा लेस लगा देंगे। ये समोसा ट्रायंगल लेस मैंने ली है और इसको हम जहाँ पे हमने ये जॉइंट लगाया था फ्रिल पट्टी लगा के, उसी जॉइंट के साथ हम इसको अटैच कर देंगे और इसी तरह से बनाते हुए दोनों बाजू हम तैयार कर लेंगे। ये मैंने दोनों बाजू तैयार कर ली हैं। इनको हम अपने ये जो हमने बैक और फ्रंट पार्ट के जो आर्म्स वाले पार्ट बनाए थे इनके साथ अटैच कर लेंगे। ये दोनों मैंने अटैच कर लिए हैं। अब हम इसके नीचे फ्रंट और बैक पार्ट में फ्रिल पट्टी लगाएंगे। तो जैसे हमने बाजू में फ्रिल पट्टी लगाई थी, इसी तरह से हमें यहाँ पे इन दोनों पार्ट्स में भी फ्रिल पट्टी अटैच कर देनी है, छोटी छोटी प्लीट्स डालते हुए।
ये मैंने फ्रंट पार्ट सिल लिया है और फ्रंट और बैक दोनों पार्ट सिल के हम इसमें साइड की सिलाई लगा लेंगे। साइड की फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद हमारा ये peplum top ऑलमोस्ट रेडी हो जाएगा। इसके बाद हम बाजू में और नीचे के फ्रंट और बैक पार्ट में पिको कर लेंगे। इसी तरह से सिलाई करते हुए हम दोनों साइड की सिलाई लगा लेंगे और अपने टॉप को कंप्लीट कर लेंगे। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको ये डिज़ाइन बहुत पसंद आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching. Bye bye.